ये है iPhone 14 और ये है S23 तो चलो देखते हैं कौन सा ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी हो जाता है। आईफोन में 6.1 इंचेस का ओलेड डिस्प्ले मिलता है, ये 60 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले है, जिसमें आपको साथ में एक नॉच भी मिलती है। वहीं S23 में 6.1 इंचेस का ओलेड डिस्प्ले मिलता है और यहाँ पे 120 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले मिल जाता है। आईफोन में 1200 निट्स की और S23 में 1750 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। आईफोन में सेरेमिक शील्ड का प्रोटेक्शन मिलता है और सैमसंग में गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का। दोनों ही IP68 water resistant है, लेकिन सैमसंग सिर्फ़ 1.5 मीटर और वहीं आईफोन 6 मीटर तक पानी के अंदर सर्वाइव कर सकता है फॉर 30 मिनट्स। आईफोन में फेस आईडी और सैमसंग में ultrasonic in display fingerprint sensor मिल जाता है। तो यहाँ पे दो लेंसेज और यहाँ तीन लेंसेज मिलते हैं। आईफोन शूट कर सकता है 4K 30 FPS पे डॉल्बी विजन में और वहीं S23 shoot कर सकता है 8K 30 FPS तक। फ़ोटोज़ के मामले में आपको ज़्यादा अच्छी फ़ोटोज़ S23 में मिलेंगी और वीडियोस के मामले में आईफोन विनर हो जाता है। अगर गेमिंग की बात करूँ तो आईफोन में ज़्यादा अच्छी गेमिंग होती है, सैमसंग थोड़ा हीट होने लगता है। तो मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ दोनों में से कौन सा खरीदना पसंद करोगे।